दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा,
अगर आप store ओपन कर रहे हैं तो store में जो fixture होता है, यानी कि जो rack होते हैं, rack किस मटेरियल के बनवाएं। अब इसमें कुछ लोग कहते हैं लकड़ी के बनवा लेते हैं, कुछ लोग कहते हैं लोहे के बनवा लेते हैं। तो दोस्तों, कोई भी सामान हम बनवाते हैं लॉन्ग लास्टिंग टाइम के लिए सोचते हैं बनवाएं ताकि वो मजबूत रहे और आगे तक चले। तो जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, लकड़ी के मुकाबले लोहा ज़्यादा मजबूत होता है, लेकिन फिर भी लोग लकड़ी का क्यों बनवाते हैं, तो उसके पीछे भी दोस्तों कारण है। उसके पीछे मेन कारण ये है, जो लकड़ी का fixture होता है ना दोस्तों, वो चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, वो वैसा ही रहता है, उसके अंदर नमी वगैरह नहीं आती। मगर अगर आप लोहे के fixture बनवाते हैं तो दोस्तों उसमें क्या होता है, सर्दियों के टाइम में बहुत ठंडे हो जाते हैं, वो नमी सी आ जाती है उनके ऊपर, गीलापन आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों लोहा मजबूत होता है, सालों तक चलेगा। जहाँ लकड़ी आपका मान लो दस साल बारह साल काट देगी, तो लोहा बीस साल तीस साल चालीस साल भी चल जाएगा दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों अगर मान लीजिए rack में कोई सामान रखा है और चूहे को जाने का रास्ता नहीं मिल रहा, तो वो लकड़ी में छेद करके भी चले जाते हैं काट के, लेकिन लोहे में ऐसा नहीं है दोस्तों। मान लो ऐसा ना हो, बट कभी अगर आपका प्लान हुआ या काम नहीं चला, आपको डिसकंटिन्यू करना हो, तो लकड़ी दोस्तों उतना वैल्यू नहीं दे के जाती, लेकिन लोहे के fixture जब आप बेचोगे तो आपको काफ़ी अच्छा वैल्यू मिल जाता है।
तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आपके पास बजट है तो आपको लोहे का fixture लेना चाहिए, अदरवाइज़ लकड़ी का भी कोई बुरा नहीं है। दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.